गाइस, आज की इस क्लास में मैं आपको कुछ ऐसे वर्ड्स को बताऊंगी जो आप अपनी डेली लाइफ में बहुत ही ज़्यादा यूज़ करते हैं। लेकिन सबसे पहला हमारा वर्ड है एनी वन। एनी वन मतलब कोई भी, कोई भी एक आ जाओ, कोई भी एक ले लो, ऐसे हम बोलते हैं ना, कोई भी बहुत यूज़ करते हैं ना, बहुत ही कॉमन है। कोई भी, कोई भी अंग्रेजी बोल सकता है। मैं आपको ये बात बोल रही हूँ कि कोई भी अंग्रेजी बोल सकता है। Anyone can speak English, anyone can speak English, कोई भी इंग्लिश बोल सकता है, आप भी इंग्लिश बोल सकते हैं। तो इंग्लिश बोलने की प्रैक्टिस कीजिए। मैं आपको जो जो वर्ड्स करवा रही हूँ ना, आप उसे ध्यान से देखिए और जो मैं एग्जाम्पल दे रही हूँ उसे ध्यान से समझिए, फिर अपनी डेली लाइफ में इसे यूज़ कीजिए। एक दूसरे से, अपनी फ्रेंड से, रिलेटिव से इंग्लिश में कन्वर्सेशन कीजिए ताकि आपकी जो इंग्लिश है ना काफ़ी बेहतर हो पाए। तो एनी वन मीन्स कोई भी, कोई भी अंग्रेजी बोल सकता है। Anyone can speak English. So that, so that means ताकि, ताकि भी आप काफ़ी यूज़ करते होंगे। मैं वहाँ नहीं गया ताकि मैं तुम्हारे साथ रह सकूं। मैंने तुम्हें कॉल नहीं किया ताकि तुम डिस्टर्ब हो जाओ। तो ताकि मतलब क्या होता है? सो that, ताकि आप सीख सको। मैं अंग्रेजी पढ़ाती हूँ ताकि आप सीख सको। So that you could learn, ताकि आप सीख सके। So that you could learn. Everywhere, everywhere means हर जगह। हमने हर जगह खोजा। मान लीजिए आपकी कोई चीज़ गुम हो गई, आपने सबको बोला कि मेरी ये चीज़ गुम हो गई, सब ढूंढ दो, लेकिन किसी को मिला नहीं। आप अपनी फैमिली से पूछ रहे कि आपको मिला, तो आपकी फैमिली बोल रही हमने हर जगह खोजा लेकिन नहीं मिला। तो हमने हर जगह खोजा, we searched everywhere, we searched everywhere, हमने हर जगह खोजा। ये आप यूज़ करते हैं यानी अपनी डेली लाइफ में यूज़ करते ही होंगे। तो इन वर्ड्स को सीखिए। हर जगह मीन्स एवरीवेयर। सम टाइम, कभी कभी, कभी कभी ऐसे मौके आते हैं इंग्लिश वाले वर्ड्स को सीखने का। तो कभी कभी हमें तुम्हारी याद आती है, कभी कभी हमें तुम्हारी याद आती है। Sometime we miss you, sometime we miss you, कभी कभी हमें तुम्हारी याद आती है। देयरफॉर, देयरफॉर मीन्स इसलिए, आप सीख जाए इसलिए मैं आपको इंग्लिश सिखा रही हूँ। तो इसलिए मीन्स देयरफॉर, इसलिए मैंने तुम्हें बुलाया। Therefore I called you, therefore I called you. तो आपको जब भी सेंटेंस में इसलिए बोलना हो ना, तो उसके लिए आप क्या यूज कीजिएगा? देयरफॉर। हार्डली, मुश्किल से कभी, मुश्किल से कभी, वह मुश्किल से वहां जाता है। चॉकलेट देना पड़ता है, आइसक्रीम देना पड़ता है कि भाई तुम स्कूल जाओ, तो वह बहुत मुश्किल से वहां जाता है या फिर पढ़ने जाता है। He hardly goes there.
He hardly goes there, वह मुश्किल से वहां जाता है। यूजुअली आम तौर पर, आम तौर पर यूजुअली, आम तौर पर मैं छः बजे उठता हूँ। अब मैंने यहाँ six A M P M नहीं लिखा, लेकिन आप तो अंडरस्टूड है, आप सुबह में छः बजे उठिएगा ना, शाम को तो छः बजे नहीं उठिएगा, इसीलिए मैंने यहाँ ए एम पी एम नहीं लिखा क्योंकि आप अंडरस्टूड है कि आप यहाँ पर ए एम ही होगा। I usually wake up at six, आम तौर पे मैं छः बजे उठता हूँ। आपको किसी को बोलना हो कि आमतौर पे मैं सात बजे उठता हूँ, आमतौर पे मैं पाँच बजे उठता हूँ, तो आप आमतौर के लिए क्या वो यूज़ कीजिएगा? यूजुअली। मॉरलेस, बहुत ही इंटरेस्टिंग वर्ड, मॉरलेस, थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत ये समान है। मान लीजिए आपके फ्रेंड के पास कोई पेन है, आपने वैसा ही एक पेन लेकर आया, लेकिन थोड़ा सा उससे अलग है, उसके पेन से थोड़ा सा पेन अलग है, तो आपका फ्रेंड बोल रहा है थोड़ा बहुत ये समान है। ये नहीं बोल रहा कि ये पूरा एक ही जैसा है, दोनों एक ही जैसे हैं, ये नहीं बोल रहा, वो बस बोल रहा थोड़ा बहुत ये समान है। तो वो जो थोड़ा बहुत वो बोल रहा ना, उसके लिए क्या यूज करेंगे? More or less. More or less these are same, more or less these are same, थोड़ा बहुत ये समान है, तो थोड़ा बहुत के लिए more or less. Merely, merely means महज, यह महज एक मजाक है। मान लीजिए आप मजाक में अपने फ्रेंड को कुछ बोल दिए और वो गुस्सा हो गया, तो आप बोल रहे ना ये महज एक मजाक था। It's merely a joke, it's merely a joke. महज के लिए हम क्या यूज करेंगे? मेयरली। ऑफन, ऑफन मीन्स अक्सर, अक्सर तो काफी यूज करते हैं। वह अक्सर देर से आता है, वह अक्सर लेट से सोता है, वह अक्सर स्कूल नहीं जाता है, वह अक्सर तुम्हारे घर आता रहता है। तो अक्सर मीन्स ऑफन। वह अक्सर देर से आता है, he often comes late, he often comes late, वह अक्सर देर से आता है। तो जब कोई बात हमेशा होती है ना, तो हम उसमें क्या यूज करते हैं? अक्सर, अक्सर वो ये काम करता है, अक्सर लेट से आता है, तो अक्सर के लिए क्या बोलेंगे? ऑफन। अब है स्लाइटली, स्लाइटली मीन्स थोड़ा थोड़ा, या फिर आप थोड़ा भी बोल सकते हैं। जैसे मैं थोड़ा थोड़ा हैरान हूँ, कोई घटना घट गया उसको लेकर मैं थोड़ा थोड़ा हैरान हूँ, तो थोड़ा हैरान हूँ, I was slightly surprised, I was slightly surprised, मैं थोड़ा थोड़ा हैरान हूँ, पूरा हैरान नहीं हूँ, मैं थोड़ा थोड़ा हैरान हूँ, I was slightly surprised. Somewhat, कुछ हद तक, कुछ हद तक संदिग्ध था, संदिग्ध मतलब समझ रहे हैं आप? संदिग्ध मतलब आपको उस बात पे डाउट लग रहा है कि वो सही है या गलत है, तो आप वो डाउट लग रहा है ना, वही चीज आपको संदिग्ध होता है। He was somewhat doubtful, he was somewhat doubtful, ये कुछ हद तक संदिग्ध था, कुछ हद तक के लिए हम लोग समवॉट का यूज किए हैं। रेयरली, रेयरली मतलब शायद ही कभी, वह शायद ही कभी स्कूल जाता है, वह शायद ही कभी नहाता है। हम शायद ही कभी वहाँ जाते हैं, हमेशा नहीं जाते हैं, हम शायद ही कभी वहाँ जाते हैं। We rarely visit there, we rarely visit there, हम शायद ही कभी वहाँ जाते हैं। तो शायद ही कभी आपको अपने सेंटेंस में बोलना होगा तो आप शायद ही कभी के लिए क्या बोलिएगा? रेयरली। अब है लिटरली, लिटरली मीन्स सचमुच, सचमुच उन्होंने कहा। आपने पूछा उन्होंने कहा था क्या, आप बोल रहे सचमुच उन्होंने कहा था। Literally he said, literally he said, सचमुच उन्होंने कहा। तो लिटरली कब यूज करेंगे? जब आपके सेंटेंस में सचमुच रहेगा तब। अब है ट्वाइस, ट्वाइस मीन्स दो बार या दो गुना बोल लो। मम्मी आपको दुकान भेजे कि भाई तुम फिफ्टी रुपीज वाले एक बिस्कुट का पैकेट लेकर आना, लेकिन आप घर आके बोल रहे कि मम्मी फिफ्टी वाले जो बिस्किट का पैकेट था वो हंड्रेड रुपीज का हो गया, मतलब आपने दो गुना बढ़ा दिया। तो दो गुना के लिए हम क्या यूज करेंगे? ट्वाइस। दो बार किसी काम को करना या फिर दो गुना करना, यानी कि ट्वाइस। मैंने इसे दो बार देखा, मुझे एक बार देख के समझ में नहीं आया, आपको ये वीडियो एक बार देख कर समझ में नहीं आया तो आप इसे दोबारा देखिएगा। तो दोबारा दो बार वो चीज़ करने के लिए हम क्या यूज़ करेंगे? ट्वाइस। मैं इसे दो बार देखा, I watched it twice, I watched it twice. तो दो बार या दो गुना के लिए हम क्या यूज करेंगे? ट्वाइस ही आप यूज करते भी होंगे, आप इसकी इंग्लिश आपको पता भी होगा। अब है एवरीवेयर। एवरीवेयर मीन्स हर जगह। हवा हर जगह है, ये तो सच है। हवा आपके यहाँ भी है, मेरे यहाँ भी है, मतलब हवा हर जगह है। तो हवा हर जगह है, air is everywhere, air is everywhere, हवा हर जगह है, सभी जगह है। ऑब्वियसली जाहिर है, जाहिर है तुमने सच कहा था, जाहिर है, जाहिर है वो झूठ बोल रहा है। ऑब्वियसली ही इज लाइंग, जाहिर है वो झूठ बोल रहा है। ऑब्वियसली ही इज लाइंग, जाहिर है ऑब्वियसली। टुगेदर, साथ साथ, हम साथ साथ हैं, हम साथ साथ हैं, आप हम सभी साथ साथ हैं। We are together, we are together, हम साथ साथ हैं। We are together. Anyway, वैसे भी एनी वे का यूज़ आप बहुत करते हैं। हम वैसे भी जाएंगे, तुम कहो या ना कहो, हम वैसे भी जाएंगे। We will go anyway, we will go anyway, हम वैसे भी जाएंगे। We will go anyway. आपको ये याद करने होंगे। मैंने अभी जितने भी वर्ड्स आपको बताए, आप कुछ कुछ वर्ड्स तो आप जानते होंगे, लेकिन कुछ कुछ आप नहीं जानते होंगे, वो आपकी डिक्शनरी में ऐड हो गई। अब आप इसे याद करिए। जो डेली जो कन्वर्सेशन करते हैं ना आप किसी से, उसमें आप ये वर्ड्स का यूज़ कीजिए। आप इसे प्रैक्टिस करते रहिए, आपको ये याद हो जाएगा। फिर आप आसानी से किसी से भी इंग्लिश में कन्वर्सेशन कर पाइएगा। अब मैं आपको होमवर्क देती हूँ। अब क्या है होमवर्क? हम साथ साथ वहाँ जाएंगे। इसमें कौन से वर्ड लगेंगे मैंने आपको बताए हैं। अगर आपने पूरा वीडियो देखा होगा तो आप आसानी से इसका आंसर दे सकते हैं। तो चलिए, वीडियो कैसी लगी वीडियो को कमेंट में ज़रूर बताएं और इसका आंसर भी कमेंट में ज़रूर करें। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर क्लिक करें ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आप तक नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग।